राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद पटना बिहार में आपका स्वागत है। बच्चों, पिछली कक्षाओं में हमने प्रकाश के कुछ गुणों के बारे में अध्ययन किया था, जैसे कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है और Light is in hurry means प्रकाश जल्दी में रहता है और प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। इसी का उपयोग करते हुए हम लोगों ने प्रकाश के परावर्तन के नियमों को जाना था और प्रकाश के परावर्तन के नियमों का उपयोग करते हुए गोलीय दर्पणों में विभिन्न स्थानों पर विभिन्न स्थितियों में बनने वाले प्रतिबिंबों की स्थिति, उसके प्रकृति और आवर्धन के बारे में अध्ययन किया था। हम लोगों ने गोलीय दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण के बारे में अध्ययन किया था, उनके गुणों के बारे में जाना था। जो R equals to two F होता है उसको भी हम लोगों ने डिराइव किया था। उसके बाद दर्पण सूत्र, आवर्धन और जो न्यू कार्टेशियन सिस्टम के आधार पर जो इमेज का डिस्टेंस है और जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है और जो फोकल डिस्टेंस है, उनके चिन्हों के बारे में भी अध्ययन किया था। उसके बाद हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स को सोल्व कर रहे थे। तो हमारे सामने आज एक, एक न्यू न्यूमेरिकल है, इसको देखते हैं कि इसको किस तरह से हल किया जाता है। तो यह न्यूमेरिकल आपके सामने है। तो न्यूमेरिकल इस प्रकार है कि कोई वस्तु 15 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के अवतल दर्पण से, तो हमारे पास क्या क्या दिया हुआ इंफॉर्मेशन कि सबसे पहले कि 15 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या दिया हुआ है, यानी कि C equals to C, C equals to जो है C, C position है और हम यहाँ पर लिखेंगे C equals to two F और टू एफ इक्वल्स टू कितना दिया हुआ है 15 सेंटीमीटर। और चूंकि ये अवतल दर्पण है तो अवतल दर्पण जैसे ही हम बनाते हैं तो उसका जो फोकल डिस्टेंस होता है, फोकस दूरी जो उसकी होती है वो निगेटिव यानी कि ऋणात्मक होती है। तो हम लिखेंगे यहाँ पर c equals to two F equals to minus fifteen centimetre. और उसके बाद दिया हुआ है कोई वस्तु 15 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के अवतल दर्पण से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर है, यानी कि u जो हमारा है वो दिया हुआ है माइनस टेन सेंटीमीटर।
बच्चों, हम लोग जानते हैं कि किसी भी गोलीय दर्पण में अगर हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ले रहे हैं, यानी कि वस्तु की दूरी ले रहे हैं, तो हमेशा जो होगा वो ऋणात्मक होगा। और यहाँ पे हमें दिया हुआ है u बराबर माइनस दस सेंटीमीटर। प्रत्येक स्थिति में प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति तथा आवर्धन प्रकलित कीजिए। एक दूरी और हम लोग को दिया हुआ है जो कि है पाँच सेंटीमीटर, उसको हम लोग इसके बाद बनाएंगे। पहले इसको देखते हैं। C इक्वल्स टू क्या दिया हुआ है, टू एफ और equals to minus fifteen centimetre. ये जो है C पॉइंट है, इसके स्थान पर हम लिखेंगे कैपिटल आर, जो रेडियस है, रेडियस ऑफ कर्वेचर है, आर इक्वल्स टू हो गया two F equals to minus fifteen centimetre. और उसके बाद हम लोग लिखेंगे two F equals to minus fifteen centimetre और यहाँ पे हो गया एफ इक्वल्स टू एफ के बराबर हो गया माइनस फिफ्टीन बाई टू, इसको हम लोग लिख सकते हैं minus seven point five centimetre. Numerically इसको सोल्व करने से पहले हम लोग डायग्राम में देखते हैं कि इसका पोजीशंस क्या होगा और इसका आवर्धन क्या होगा। तो इसके लिए हम लोग एक अवतल दर्पण बना रहे हैं। हमारे पास एक अवतल दर्पण है। अवतल दर्पण में हम यहाँ पे पोल लेते हैं ध्रुव, और उसके बाद फोकस जो दिया हुआ है यहाँ पे हम लोग लेते हैं फोकल पॉइंट, यानी कि फोकस ये कितना दिया हुआ हम लोग का minus seven point five centimetre यहाँ तक दिया हुआ है। उसके बाद u जो हमारा है वो u है minus ten centimetre. Minus ten का मतलब हुआ कि माइनस सेवन पॉइंट फाइव के बाद होगा, यानी कि ये f हमारा हो गया और ये यहाँ पे इसी का दुगना जो हमारा c यहाँ पे होगा, और यहाँ पे c कितना होगा, यहाँ पे जो अगर हम कैपिटल आर ले रहे हैं तो कैपिटल आर का जो डिस्टेंस है वो कितना है, minus fifteen centimetre. Focal distance हमारा हो गया माइनस सेवन पॉइंट फाइव और जो हमारा कैपिटल आर हो गया रेडियस ऑफ कर्वेचर, जिसको वक्रता त्रिज्या बोलते हैं इसको, यहाँ पे हम लिख देते हैं वक्रता त्रिज्या। तो ये जो हमारा वक्रता त्रिज्या है ये है माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर और यू जो है वो माइनस टेन सेंटीमीटर, यानी कि ये जो सी है और एफ है इसके बीच में जो है ऑब्जेक्ट होगा। तो यहाँ हम लोग यहाँ पे लिखते हैं इसको, यहाँ पे हमारा जो है करीब करीब यहाँ पे ऑब्जेक्ट होगा ऑब्जेक्ट अगर यहाँ पर है तो प्रतिबिंब का निर्माण कहाँ पे होगा? क्या आप लोग को याद है कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट एक अवतल दर्पण में सी और एफ के बीच में है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा? इसको थोड़ा सा जो है प्रिंसिपल एक्सिस को, मुख्य अक्ष को हम लोग थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। तो एक प्रकाश की किरण जो है वो समानांतर यहाँ से आएगी, प्रिंसिपल एक्सिस समानांतर चलेगी, और चूंकि ये जो रे है, ये जो हमारी किरण है, ये मुख्य अक्ष के समानांतर है, तो दर्पण पे पड़ने के बाद ये फोकस से होकर गुजरेंगी। यहाँ पे ये कुछ इस तरह से यहाँ पर ये प्रकाश की किरण जो है ये फोकस से होकर के यहाँ पे ये गुजरेंगी। और दूसरी प्रकाश की किरण जो है हम देखेंगे यहाँ पर, अगर हम अपना ये मिरर को जो है बड़ा करते हैं, यहाँ से थोड़ा सा इसको बड़ा कर रहे हैं, बड़ा करने के बाद हम इसके लॉन्ग लेते हैं कि एक प्रकाश की किरण सेंटर ऑफ कर्वेचर के लॉन्ग अगर दर्पण पे पड़ती है तो पड़ने के बाद वह वापस आती है और वापस आने के बाद कुछ यहाँ पर मिलेंगी और यहाँ पर हमारा प्रतिबिंब का निर्माण उल्टा होगा। कुछ इसी तरह से हम लोगों ने आरेख के माध्यम से पिछली कक्षाओं में देखा था। तो हम देख रहे हैं पहली जो प्रकाश की किरण है वो क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, परावर्तन के बाद फोकस से होते हुए यहाँ पे मिल रही है। और दूसरी प्रकाश की किरण जो है वो ऑब्जेक्ट जो है हमारा ए बी है, इसको ए बी ले लेते हैं, ए से हो करके दर्पण पे पड़ती है और दर्पण पे पड़ने के बाद परावर्तन के बाद चूंकि सी है, सी का मतलब हो गया ये जो है केंद्र है, ये पूरा जो हमारा जो दर्पण है उसका केंद्र है, और केंद्र से अगर हम किसी रेखा को, किसी किरण को दर्पण पर जाने देते हैं या पड़ता है तो वहाँ पे वो परपेंडिकुलर होगा, यानी कि अभिलंब होगा। तो ये अभिलंब है, यहाँ पे ये प्रकाश की किरण जाती है और फिर यहाँ पे वापस आने के बाद इस बिंदु पर मिलती है और करीब करीब यहाँ पे प्रतिबिंब का निर्माण होगा। तो अभी हम लोगों ने देखा कि आरेख के माध्यम से कि प्रतिबिंब का निर्माण कहाँ पे होगा और किस प्रकार होगा। अब हम लोग इसको न्यूमेरिकली सोल्व करते हैं। तो न्यूमेरिकल में क्या क्या दिया हुआ है, एफ हमारा दिया हुआ है माइनस सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और यू जो दिया हुआ है वो है माइनस टेन सेंटीमीटर। अब हम लोग दर्पण सूत्र से इसे बनाते हैं। तो दर्पण सूत्र हमारा क्या बोलता है, one by V plus one by U equals to one by F. हमें दिया हुआ क्या क्या है, एफ और यू, और वी जो है हमें निकालना है। तो लिखेंगे यहाँ पे one by V equals to one by F minus one by U. तो वन बाई एफ कितना दिया हुआ है, वन बाई हो गया minus seven point five centimetre minus one by minus ten centimetre. अब इसी को हम लोग लिखेंगे यहाँ पर one by V equals to Minus one by seven point five centimetre और ये माइनस माइनस दोनों क्या होगा, अगर इसमें हम लोग माइनस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं, गुना करते हैं, ये प्लस हो जाएगा और ये भी क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो लिखेंगे प्लस वन बाई टेन। अब यहाँ देख रहे हैं कि नीचे में डेसिमल है, इस डेसिमल को अगर हम हटाते हैं तो यहाँ हटाने के बाद ये चलाएगा ऊपर में दस चलाएगा और हम लोग लिखेंगे यहाँ पे minus ten by seventy five और प्लस वन बाई टेन। इसको हम लोग यहाँ पर सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं। फाइव से फाइव टू जा टेन हो गया और फाइव से यहाँ कितना चलाएगा फिफ्टीन, पाँच दूना दस और पाँच पंद्रह पचे पचहत्तर। तो लिखेंगे इसको हम लोग दो बाई पंद्रह प्लस एक बटा दस। फिर से इसको हल करेंगे। यहाँ पे हम लोग का एलसीएम जो है तीस हो गया, पंद्रह दूनी तीस तो हो जाएगा दो दूनी चार और प्लस दस तिया तीस तीन, यानी कि हमारा यहाँ पर हो गया सात बटा तीस चला यहाँ पर हमारा। अब इसके बाद अच्छा यहाँ पे माइनस साइन छूट गया है, यहाँ माइनस होगा, यहाँ भी माइनस टू है और यहाँ माइनस फोर है, तो माइनस फोर प्लस थ्री कितना होगा, यहाँ पे हमारा होगा माइनस वन। और जब ये हमारा दिया हुआ है one by V equals to minus one by thirty, अब हम यहाँ से लिखेंगे वी बराबर क्या हो जाएगा माइनस तीस सेंटीमीटर। तो प्रतिबिंब की जो दूरी हो गई वो हो गया माइनस तीस सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारा जो सी है, जो केंद्र है, वो 15 सेंटीमीटर दूरी पर है पोल से। तो इसका मतलब है कि इसका दुगना करीब करीब यहाँ पे जो है प्रतिबिंब का निर्माण होगा। हम लोग ने आंकड़ा लगाया था कि करीब करीब यहाँ पर है, लेकिन अब हम देख पा रहे हैं कि अगर माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर पर माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर यहाँ पर हुआ तो यहाँ पर करीब करीब जो है ये स्थान हमारा जो है प्रतिबिंब का जो है होगा। और हम वी देख रहे हैं कि माइनस से, माइनस का मतलब क्या है कि वास्तविक प्रतिबिंब है और पोल से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर है। उसके बाद इसमें सवाल है प्रतिबिंब की स्थिति हो गई प्रकृति, तो प्रतिबिंब हमारा जो है वास्तविक हो गया। और अब हम आवर्धन निकाल रहे हैं, तो आवर्धन का जो फॉर्मूला है वो है m बराबर माइनस वी बाई you. तो माइनस यहाँ पे हम लोग लेते हैं और v हमारा जो है माइनस तीस सेंटीमीटर है और u हमारा माइनस दस सेंटीमीटर है। जब इसको हम लोग सिंप्लीफाई कर रहे हैं, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ऊपर से ऊपर नीचे माइनस से वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर भी थ्री हो गया और नीचे भी जो है वन हो गया, तो हम लोग लिखेंगे माइनस थ्री, यानी कि m बराबर हो गया माइनस थ्री।
यहाँ पे माइनस साइन ये बता रहा है कि अगर ऑब्जेक्ट इस प्रकार है, सीधा है ऑब्जेक्ट, तो उसका प्रतिबिंब उल्टा बनेगा। सीधा ऑब्जेक्ट का प्रतिबिंब उल्टा बन रहा है, इसका मतलब है ये साइन क्या है, माइनस इंडिकेट कर रहा है। और ये जो थ्री जो है, थ्री इस बात का संकेत है कि अगर ए बी, अगर ए बी दो सेंटीमीटर है तो प्रतिबिंब का निर्माण दो गुने तीन यानी कि छः होगा। मतलब जो ऑब्जेक्ट की लंबाई है, जो हमारी वस्तु की लंबाई है, उसके तीन गुना प्रतिबिंब की लंबाई होगी। तो अगर हमें पोजीशंस पता है, अगर रे डायग्राम पता है, तो हम पहले भी पता कर सकते हैं मोटे तौर पर कि प्रतिबिंब का निर्माण जो है कहाँ पे होगा। अब ऐसे न्यूमेरिकली हम लोग एग्जैक्ट निकाल सकते हैं कि प्रतिबिंब का निर्माण कहाँ पे होगा, किस प्रकार होगा, उसकी स्थिति क्या होगी, उस प्रतिबिंब का प्रकार क्या होगा। अब दूसरी स्थिति में हम लोग देखते हैं कि जब वस्तु दूरी, वस्तु दूरी जो हमारा है वो पाँच सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो टू एफ तो हमारे पास पहले से दिया हुआ है माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर, और हमारा इस बार जो है वस्तु दूरी फाइव सेंटीमीटर है। अवतल दर्पण है या किसी प्रकार का दर्पण हो, जो वस्तु की दूरी होगी हमेशा ऋणात्मक होगी। तो अब हम देख रहे हैं कि वस्तु की दूरी माइनस फाइव सेंटीमीटर और हमारा टू एफ यहाँ पे दिया हुआ है माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो टू एफ इक्वल्स टू हो गया माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर, और इस प्रकार एफ इक्वल्स टू हो गया हमारा minus seven point five centimetre. फिर से हम लोग रे डायग्राम बनाते हैं और देखते हैं कि इस बार प्रतिबिंब का निर्माण किस स्थिति में होगा, और देखते हैं इस बार प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी। तो हमारे पास एक रे डायग्राम है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है और इस बार इसे पीछे तक भी हम लोग ले जा रहे हैं। हमारा फोकल पॉइंट जो है वो है माइनस सेवन पॉइंट फाइव centimetre, ये माइनस में है सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, और हमारा जो सी होगा वो अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे होगा, जो कि फिफ्टीन सेंटीमीटर की दूरी पर है। वस्तु की जो दूरी दी गई है वो दी गई है माइनस फाइव सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ पे करीब करीब वस्तु की दूरी दी गई होगी, यहाँ पे होगी वस्तु करीब करीब, यहाँ पे ले लेते हैं ए बी। अब हम लोगों ने रे डायग्राम के माध्यम से ये देखा था कि अगर वस्तु पोल और फोकस के बीच हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा। तो हम लोगों ने देखा था कि अगर वस्तु पोल और फोकस के बीच हो तो उसका प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनेगा। तो यहाँ से हम लोग एक रे डायग्राम बनाते हैं। इसे एक प्रकाश की किरण पोल के पास आएगी और ये परावर्तन का नियम का पालन करते हुए इस तरह से गुजरेंगी।
ये हम देख रहे हैं कि सी से होने वाली लाइन है तो ये हमारा अभिलंब हो गया, यहाँ पे एंगल हमारा आई हो गया और यहाँ यहाँ पे एंगल हमारा आर हो गया। तो परावर्तन का पालन करते हुए अगर इस लाइन को हम लोग बैकग्राउंड में खींचते हैं, जो इस तरह से आती हुई प्रतीत होंगी इस प्रकार की। दूसरी जो प्रकाश की किरणें हैं वो सी से, यहाँ पे सी के लॉन्ग ये यहाँ से इस प्रकार से जाएंगी और ये फिर वापस आ जाएंगी। क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि सी से होने वाली कोई भी प्रकाश की किरण दर्पण पर पड़ रही है तो उस पर वो अभिलंब है और दर्पण पर पड़ने के बाद वो फिर वापस सी से ही होकर वापस लौट जाती है। अब इस प्रकार की किरण को अगर हम आगे बढ़ा रहे हैं तो यहाँ देख रहे हैं यहाँ पे करीब करीब वस्तु का निर्माण होगा और यहाँ पे जो वस्तु का निर्माण है वो हमारा है ए डैश और बी डैश, इस तरह से वस्तु का निर्माण होगा। ये हमारा जो है आरेख के माध्यम से है। अब इसी को हम लोग न्यूमेरिकली सोल्व करते हैं। तो हमारे पास दिया हुआ है F minus seven point five centimetre और यू दिया हुआ है माइनस फाइव सेंटीमीटर। निकालना क्या है, वी। दर्पण के सूत्र से हम लोग देखते हैं। दर्पण का जो सूत्र है वो ये है one by V plus one by U equals to one by F. तो वन बाई we निकालना है, one by V equals to क्या हो जाएगा, one by F minus one by U. One by V equals to हो जाएगा, एफ हम लोग को दिया हुआ है माइनस सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, यहाँ माइनस हो गया, यू जो हमारा दिया हुआ है वो माइनस फाइव सेंटीमीटर। अब यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, यहाँ पे लिखेंगे one by V equals to, ऊपर अगर माइनस वन से ऊपर नीचे हम अगर गुना करते हैं तो ये प्लस हो जाएगा और ऊपर हो जाएगा माइनस, तो ये माइनस वन हो गया और यहाँ पे हो गया सेवन पॉइंट फाइव, और इसमें भी ऊपर नीचे माइनस से गुना करते हैं अगर तो ये भी प्लस हो जाएगा, ऊपर भी प्लस, तो प्लस लिखेंगे वन बाई फाइव। अब इस डेसी इस डेसिमल को अगर हटाते हैं तो ऊपर चला जाएगा दस और नीचे हो गया सेवन पॉइंट इस सेवेंटी फाइव। अब हम इसको लिखेंगे वन बाई we बराबर माइनस दस बटा पचहत्तर प्लस एक बटा पाँच। अब इसे कट करेंगे, पाँच दूना दस और ये पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, तो यहाँ पे लिखेंगे फिर हम लोग one by V equals to minus two by fifteen और इधर हो गया प्लस वन बाई फाइव। तो वन बाई we लिख लिए यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं दोनों का लघुत्तम एलसीएम लेते हैं ले, तो पंद्रह और पाँच का जो लघुत्तम होगा वो पंद्रह होगा और यहाँ पे हो जाएगा माइनस टू और प्लस थ्री।
अब देखिए क्या स्थिति यहाँ पे आ रही है। पिछली बार जो हम लोग सोल्व कर रहे थे, पिछली बार जब हल कर रहे थे तो हमारे पास जो है कितना था, 10 सेंटीमीटर। यहाँ पर अगर हम 10 लेते और 10 और 15 का एलसीएम जो है 30 आता, तो यहाँ पे 10 तिया 30 हो गया, 15 दूनी, ये यहाँ पे जो है हम लोग लेते हैं 10 तिया 30 और ये 15 दूनी 30, तो 3 और 2 वे घटा रहे हैं, वहाँ यहाँ पे क्या स्थिति बनती, 1 का पे जो है स्थिति वहाँ पे बन जाती। इस बार हम लोग यहाँ पे 5 लिए हैं और यहाँ पर क्या आ रहा है, 5 तिया 15, 3 में से अगर 2 घटा रहे हैं कितना हुआ, one by v equals to three minus two कितना हो गया, 1 और वन बाई फिफ्टीन, और v equals to क्या हो गया इस बार, प्लस फिफ्टीन सेंटीमीटर। यानी कि इस बार जो है v positive है। पॉजिटिव का मतलब है कि ये अगर हम मूल बिंदु इसको ले रहे हैं, अगर ये हम इस तरह से एक्सिस बना रहे हैं तो यहाँ पे जो है पोल है, यहाँ पे मूल बिंदु है, इधर जो जितनी भी सारी दूरियाँ होंगी वो ऋणात्मक होंगी और दर्पण के पीछे वाली जो दूरियाँ होंगी वो धनात्मक होंगी। तो पीछे वाली जो दूरी है वो कितना दिया हुआ है, प्लस फिफ्टीन सेंटीमीटर। प्लस का मतलब हुआ कि प्रतिबिंब का निर्माण जो होगा वो हमारे, हमारा जो होगा वो पीछे होगा। पीछे का मतलब क्या, यहाँ पे माइनस सेवन पॉइंट फाइव है, यहाँ पे ये सी फिफ्टीन है, करीब करीब यहाँ पे जो डिस्टेंस होगी हमारा जो पोल्स, पोल से लेकर के जो प्रतिबिंब का निर्माण होगा वो कितना दूरी पर होगा, 15 सेंटीमीटर की दूरी पर होगी। और पिछली बार हम लोग जब वी निकाल रहे थे तो उस केस में क्या था कि उस केस में हम लोग देख रहे थे कि वहाँ पे वन बाई जो है हम लोग ले रहे थे वन बाई you, उस समय हमारे पास वन बाई माइनस टेन था और एफ हमारा सेम था, तो हम लोग निकाल रहे थे। अब उस स्थिति का थोड़ा सा हम लोग जो है तुलना करते हैं। One by v equals to u जो हमारा ये वन बाई जो एफ है, एफ की स्थिति क्या होगी यहाँ पे माइनस टू बाई फिफ्टीन और यहाँ पे प्लस हम लोग ले रहे हैं यहाँ पे वन बाई टेन और पंद्रह और दस का जो एलसीएम होगा वो कितना होगा यहाँ पे तीस, तो तीस होने पर क्या है फिफ्टीन टू जा यह माइनस फोर हो गया और प्लस थ्री। तो यहाँ पर दस होने से ये जो इसका जो कंपोनेंट है ज़्यादा छोटा हो रहा है और वन बाई फाइव से ये बड़ा हो रहा है, और बड़ा होने के कारण जो यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारे पास जो डिजिट आ रहा है ये इससे बड़ा हो जाता है और बड़ा होने के कारण ही हमारा जो प्रतिबिंब है इस स्थिति में प्लस है। और यहाँ पर जो हम देख रहे हैं one by v equals to minus one by thirty और we equals to कितना आ रहा है माइनस थर्टी।
तो ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस जब हम कम करते हैं तो प्रतिबिंब का निर्माण जो है पीछे हो रहा है। ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को अगर हम बढ़ा रहे हैं तो प्रतिबिंब का निर्माण जो है दर्पण के सामने हो रहा है। और इसी स्थिति में हम लोग को आवर्धन भी निकालना है। तो m बराबर क्या होगा? M बराबर फॉर्मूला है माइनस we by you. इस केस में v हमारा जो निकला है वो कितना है? Plus fifteen fifteen by U U हमारा इस बार है माइनस फाइव सेंटीमीटर। तो यहाँ पर ले रहे हैं माइनस फाइव। और जब हम इसको जो इसको जो है सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या आ रहा है? प्लस थ्री, यानी कि इस बार जो है m plus three. अब यहाँ पर प्लस का मतलब क्या है? प्लस का मतलब है कि ऑब्जेक्ट जो वस्तु है वो सीधा है, यहाँ पे सीधा ये ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे प्रतिबिंब है। ये हमारा ऑब्जेक्ट है जो कि सीधा है और प्रतिबिंब भी हमारा जो है सीधा बना है। एक खास बात क्या है कि जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है उसका तीन गुना बड़ा जो है प्रतिबिंब का निर्माण होगा। अगर यहाँ पर ये दो सेंटीमीटर है तो यहाँ पर जो प्रतिबिंब का निर्माण होगा ये छः सेंटीमीटर होगा। इसी तरह फिर हम एक न्यू न्यूमेरिकल के साथ मिलते हैं। तो हमारे पास फिर से एक नया न्यूमेरिकल है और इसे हम लोग हल करते हैं। तो इसकी सूचनाओं को जानने के लिए हम पढ़ते हैं कि हमें क्या-क्या दिया हुआ है। तो सबसे पहले दिया हुआ है कि 2.5 सेंटीमीटर साइज की कोई छोटी मोमबत्ती, यानी कि जो वस्तु की ऊंचाई दी गई है वो दी गई है 2.5 सेंटीमीटर और वस्तु सीधा ही सामान्यतः रहता है तो इसे हम लोग ले रहे हैं h बराबर 2.5 सेंटीमीटर। कोई छोटी मोमबत्ती 36 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या, यानी कि r बराबर क्या दिया हुआ है 36 सेंटीमीटर, और r को हम लोग लिखेंगे 2f। वक्रता त्रिज्या के किसी अवतल दर्पण, हमें ये अवतल दर्पण दिया हुआ है इसलिए इसे हम लोग माइनस में लेंगे, तो माइनस छत्तीस सेंटीमीटर और एफ बराबर हमारा हो जाएगा माइनस अठारह सेंटीमीटर। किसी अवतल दर्पण से 27 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है और यू हमारा जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है माइनस ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर। अब इसमें कहा जा रहा है कि दर्पण से किसी पर्दे को कितनी दूरी पर रखा जाए कि उसका प्रतिबिंब पर्दे पर बने, प्रतिबिंब की प्रकृति और साइज का वर्णन करें। तो हमें v निकालना है। तो हम लोग पहले देखते हैं आरेख के माध्यम से कि प्रतिबिंब का निर्माण कहाँ पे होगा। तो ये कुछ इस तरह से हमारे पास अवतल दर्पण है और ये हमारा जो है पोल हो गया, यहाँ पे हमारा जो है फोकल पॉइंट है, यहाँ पे सी होगा। तो फोकल पॉइंट जो दिया हुआ है 18 सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ पे दिया है माइनस एटीन सेंटीमीटर, ये फोकल पॉइंट हो गया। और जो सी दिया हुआ है वो 36 है, यहाँ पे हो जाएगा माइनस थर्टी सिक्स सेंटीमीटर, यहाँ पे सी सेंटर है, यानी कि R equals to minus thirty six centimetre दिया हुआ है। और ऑब्जेक्ट जो हमारा है वो माइनस ट्वेंटी सेवन, यानी कि ये एटीन है, इसका आधा यहाँ पे, यहाँ पे करीब, इस दोनों के बीच में होगा ऑब्जेक्ट, यहाँ पे इस तरह से लेते हैं, ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। इसे हम लोग लिखेंगे ए बी, ये ए बी ऑब्जेक्ट है। तो इसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा, इसको हम लोग देखते हैं। एक प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समानांतर दर्पण पे पड़ने के बाद फोकस से होकर गुजरती है, करीब करीब यहाँ पे आएंगी। और जो दूसरी प्रकाश की किरण है वो कुछ इस तरह से सी के अलोंग दर्पण पे पड़ती है और फिर वापस आती है, और वापस आने के बाद यहाँ पे प्रतिबिंब का निर्माण होगा। यानी कि यू जो हो, ये जो वी जो होगा वो माइनस थर्टी सिक्स सेंटीमीटर से कहीं दूर होगा, यानी कि माइनस थर्टी सिक्स सेंटीमीटर से छोटा। छोटा का मतलब है कि ये जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो बड़ा आएगा। इसे ही हम लोग मैथमेटिकली सोल्व करके देखते हैं। तो हमारे पास u दिया हुआ है माइनस ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर और f दिया हुआ है माइनस एटीन सेंटीमीटर। अब दर्पण सूत्र से हम लोग लिखते हैं, दर्पण सूत्र जो हमारा है वो है one by v plus one by u equals to one by f. तो one by v equals to हो जाएगा जो हमारा एफ है one by minus eighteen minus, और जो यू हमारा जो है वो है कितना, माइनस ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर। तो यहाँ पे लिखेंगे one by v equals to, ये माइनस चलाएगा ऊपर, माइनस वन बाई एटीन, ऊपर नीचे माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें भी करेंगे तो ये हो जाएगा plus one by twenty seven. अब यहाँ लिख रहे हैं one by v equals to, दोनों का एलसीएम लेते हैं, अठारह और सत्ताईस का चौवन आएगा, और ये हो जाएगा एटीन थ्री जाए यानी कि माइनस थ्री हो गया, और यहाँ हो गया टू। इसी प्रकार से फिर हम यहाँ पे लिखेंगे one by v equals to minus one by fifty four और v equals to minus fifty four centimetre. तो जिस तरह से हम लोग का अंदाज़ा था कि यहाँ पे प्रतिबिंब का जो निर्माण होगा वो माइनस थर्टी सिक्स के बियॉन्ड होगा, यानी कि यहाँ का जो हमारा जो इमेज डिस्टेंस है वो कितना हो गया, माइनस फिफ्टी फोर सेंटीमीटर।
दूसरा जो सवाल है वो हमारे पास जो है वस्तु की ऊंचाई दी गई है, तो इससे हम लोग आवर्धन सूत्र का प्रयोग करते हुए प्रतिबिंब की ऊंचाई निकाल सकते हैं। तो m बराबर होता है minus v by u equals to प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा वस्तु की ऊंचाई। एच डैश रिप्रेजेंट करता है प्रतिबिंब की ऊंचाई को और एच रिप्रेजेंट कर रहा है वस्तु की ऊंचाई को। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग माइनस जो v हमारा है वो दिया हुआ है माइनस फिफ्टी फोर सेंटीमीटर, तो यहाँ लिखेंगे माइनस फिफ्टी फोर और जो हमारा u दिया हुआ है वो है minus twenty seven. H dash निकालना है और h दिया हुआ है टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। इसे जब सिंप्लीफाई करते हैं यहाँ पे टू आएगा, यानी कि माइनस टू, हमारा जो आवर्धन है वो माइनस टू दिया हुआ है। माइनस का मतलब है कि वस्तु अगर सीधा है तो प्रतिबिंब उल्टा बनेगा और टू का मतलब है कि जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है उसका दुगना जो है वस्तु ये प्रतिबिंब की ऊंचाई होगी, तो माइनस टू हो गया और यहाँ पे हो गया एच और नीचे में एच डैश 2.5 सेंटीमीटर और एच जो हमारा होगा एच डैश ये होगा माइनस फाइव सेंटीमीटर, यानी कि ये हमारा 2.5 है तो जो प्रतिबिंब की जो ऊंचाई होगी वो होगी 5 सेंटीमीटर और माइनस में चूंकि ये उल्टा है। अब कह रहा है कि यदि मोमबत्ती को दर्पण की ओर ले जाए ले जाएं तो पर्दे को किस ओर हटाना पड़ेगा। अगर हम ये जो मोमबत्ती है, ये जलती हुई मोमबत्ती है, अगर इस मोमबत्ती को इस मोमबत्ती को अगर हम दर्पण की तरफ ले जाते हैं तो प्रतिबिंब का निर्माण जो ऐसे ही पीछे ये जो है प्रतिबिंब और पीछे होता चला जाएगा। और अगर हमारा जो ऑब्जेक्ट है, जो वस्तु है, अगर फोकस पर आता है तो फिर प्रतिबिंब का जो निर्माण होगा वो अनंत पर होगा और फोकस के बाद हम लोग बढ़ाते जाते हैं तो अगर इस तरह से दर्पण को हम बढ़ा रहे हैं तो ये प्रतिबिंब का निर्माण पीछे में काल्पनिक प्रतिबिंब बनाएगा, लेकिन जितना बड़ा वस्तु है उससे बड़ा प्रतिबिंब का निर्माण होगा। तो इस प्रकार से इस न्यूमेरिकल्स को हम लोग ठीक ढंग से समझ लिए। अब अगली कक्षा में हम मिलते हैं एक नए न्यूमेरिकल के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।